पुतरप्रदेश के बांदा में मनरेगा करमचारियों ने सेंकलों की संख्या में एक अलेक्टरेट में पहुचकर प्रदर्शन किया दसूत्रिय मांगों को लेकर मुख्यमंत्री को ग्यापन स्वाप करमचारियों ने जिले के अधिकारियों पर आरोप लगाया और कहा कि 4 अक्टुबर 2021 को मुख्यमंत्री जी ने लखनव में सभी जिले के मनरेगा करमचारियों के साथ एक बड़ा सम्मेलन किया था और मुख् लेकिन तीन वर्ष बीतने के बाद भी अधिकारी कोई सुध नहीं ले रहे हैं कहा कि अगर दिपावली तक उनकी मांगे पूरी नहीं हो तो पूरे प्रदेश के मनरेगा करमचारी लखनों में प्रदर्शन करेंगे और इसके जिम्मेदारी मुख्यमंत्री योगी आदित् अगर दिपावली तो पूरे प्रदेश से समस्त मनरेगा करमचारी लखनों में मानिय मुखमंत्री जी ने बुला कर एक बहुत बड़ा सम्मेलन करने का काम किया था उस सम्मेलन में हम सब लोगों के लिए मंदेगा करमचारी लिए तमाम धोस्ताओं की थी लेकिन दुरुभाग इस बात का है कि इस प्रदेश के मुख्या के कहने के बाब जोद भी आज तीन वर्स का कारकाल दुबारा पंच वर्शी का कून होने के बाद एक मुखमंत्री क दौरा कही गई किसी भी बात पर आज तक अमल नहीं किया गया और उनके प्रसासलिक अफ्सरों ने लगातार उनको गुम्राय करने का काम किया और जिन भी गोफ्राइग की थी एचार पालसी हमारा एप है हमारे तमाम मंदेगा करमचारी काल के मुग में समा गये किसी पालसी की गोफ्रामानी मुक्मंत्री जी द्वारा की गई थी तीन वर्स बैतीत हो जाने के बाद आज तक एचार पालसी नहीं लागों की गई एप हम लोगों के मान देश एप काट लिए गया हमको लगता है जो भारत देश का सबसे बड़ा घोटाला साबित होकर वास्ति कर्मचारी बांदा में 4 अकूबर के दिन मानी मुक्मंत्री को उनका युदा याद दिलाने के लिए अंदोलन करने के लिए मलबूर हुआ अगर दीपा वली के पूर्व तक हमारी समस्त मांगों पर विचार नहीं किया जाता तो पूरे प्रदेश का मन्रेगा कर्मचारी ल परती समचार नजर हर खबर पर